हेलो फ्रेंड्स मैं मन्जू मितल आपका स्वागत करती हूँ आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक क्विक एंड हेल्दी ब्रेक्फ़स्ट रेसिपी ओर्स उप्मा इसके लिए हमें चाहिए ओर्स ओर्स को हम ड्राय रोश्ट कर लेते हैं यहाँ पर मैंने वान कप ओट्स लिया है इसमें आपको कुछ भी घी ओयल डालने की जरूरत नहीं है आप इसे तीन से चार मिनट के लिए और थोड़ा कलर ब्राउन हो जाए कोक करना है वेट रिड्यूस करने के लिए कई बार हम खाने को स्किप करते हैं हमें ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि उससे एक टाइम के बाद बहुत जादा वीकनेस आ जाती है तो जब कभी पे आप अपने आपको थोड़ा पतला करना चाहिए थोड़ा फिट करना चाहिए थोड़ी एकसरसाइज और खाना जरूर खाएं इसमें से अच्छे से फ्रेग्नेंस आनी शुरू हो गई है और इसका कलर भी थोड़ा लाइट गोल्डन हो गया है ऐसा करने में हमें तेन मिनट लग गए हैं अब हम इसे साइड में रख देते हैं यहाँ पर हमने डाला है एक छोटा चमच देसी घी एक छोटा चमच मस्टर्ड कुछ करी पत्ते एक से दो इस्टिक आप ले सकते हैं इसे हलका सा रोस्ट करेंगे जब यह थोड़ा क्रेकल होना शुरू होगा हम इसमें डालेंगे थोड़े से केशुनर्स आप यहाँ पर पीनट, ऐलमट्स, वालनट जो भी आपका दिल करें आप यहाँ पर डाल सकते हैं यह देखे जी, क्रैकलिंग की आवाज आनी शुरू हो गई है अब हम इसमें एड करते हैं बिल्कुल एक छोटा चमच, केशुनर्स, वान बिग साइज अनियन बट फाइन करेंगे हमारे अनियन का कलर लाइट पिंग हो गया है आप गैस को स्लो और हाई करते रहेंगे क्योंकि एकदम से आप हाई फ्लेम पे कुकिंग करेंगे तो वो बहुत जल्दी हो जाता है बट वेजेटेबल का प्रॉपर टेस नहीं आपाता आपके अनियन जल जाते हैं तो हमने बीच बीच में इससे स्लो कर देना है सिर्फ और सिर्फ लाइट पिंग कलर होने तक ही से कुक करना है अब मैं इसमें डाल देती हूँ एक छोटा चमच ग्रेन चिली आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो ग्रेन चिली अवोइड भी कर सकते हैं यहाँ पर मैं जींजर डाल रहे हूँ जींजर को मैंने अच्छे से वाश किया और जींजर को ग्रेट करने से क्या होता है इसका जो जूस निकलेगा इससे फ्लेवर बहुत जादा अच्छा आएगा अब हम इसमें डालेंगे बॉयल वेजटेबल यहाँ पर मैंने लिया है एक बड़ा चमच पीज एक कैरेट एक बड़ा चमच स्वीट कॉन और चार से पाँच ग्रीन बीन्स मैंने दो कप पानी डाल कर इनको बॉयल किया बॉयल होने के बाद जो पानी बच गया यानि हमारा जो वेजटेबल स्टॉक है इस वेजटेबल में हम वही स्टॉक डालेंगे इससे इसके पूरी nutrition value आपको मिल जाएगी कहीं भी कोई पार्ट वेस नहीं होगा तो अब हम इसमें एड करते हैं बॉयल वेजटेबल हाफ टीस्पून सॉल्ट हाफ टीस्पून पैपर हाफ टीस्पून हल्दी इसे भी एक से दो मिनट के लिए हमें कुप करना है आप देख रहे हैं ना हल्दी डालने के बाद कलर कितना सुन्दर आ गया है अब हम यहाँ पर एड करेंगे रोस्टेड ओर्स इन सबको भी मिक्स करना है ज्यादा अच्छा है आप जितना ओर्स उतने वेजिटेबल लें इस बहाने वेजिटेबल बहुत सारी खाई जाएगी और बहुत ही अच्छा स्वाधा आता है वेजिटेबल से अब हम ले रहे हैं यह स्टॉक मैंने एक कप ओर्स लिया था तो यहाँ पर मैं देना चाहें आपने ऐसे लिट लगा दी इसको कोख होने में 4-5 मिनट्स लग जाएंगे इसे हमें सिम गैस पे ही कुक करना है आप इसे हाई फ्लेम पे कुक नहीं करेंगे पांच मिनट हो गए है और अब हम इसे जड़ा चेक कर लेते हैं हाँ जी बिल्कुल तयार हो गया है हमारा ओर सुपमा इसे हमने अच्छे से मिक्स किया और मैं इसमें अब एड़ करती हूँ आदा चमच, शुगर, मैं गैस बांद कर देती हूँ क्योंकि इसमें मैं अभी लाइम जूस डालने माले हूँ और लाइम जूस को ज्यादा पकाने के जरुवत नहीं है तो यहाँ पर अभी मैं डाल रही हूँ वान टीएस्पी, लाइम जूस, एक बड़ा चमच, कॉरियंडर और अब इसे हमने अच्छे से मिक्स करना है बहुत ही अच्छी सी खुश्बू आ रही है इसमें से लेमन, कॉरियंडर और बहुत सारी वेजिटेबल की यह देखीजी, हमारा ओड सुप मां तयार है अब हम इसे सर्व करते हैं अगर आपको हमारे रेसिपी पसंद आई तो साइड में दिये गए सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और हमारे वीडियो को लाइक करें